नमश्कार मैं हूँ आपके साथ हनुश्का और स्वागते आप सभी कार्नाइन भारत में आप हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें साथ ही आप आर्नाइन भारत को फेस्बुक, यूट्यूब और ट्विटर पर फॉलो भी कर सकते हैं और इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता दें बयाना से जहां लुटेरी दुलहने शादी के कुछ दिनों बाद लाखो रुपए की जिवरात वर नगती लेकर हुई रफूचकर जी हां बयाना चित में फर्जी शादी कराने वले ठगिरो और लुटेरी दुलहनों का एक कारणामा सामने आया है बड़ित दुलहन की कहाने सुनें तो पता चलता है कि ग्रामिर चित्रों में ऐसा ठगिरो शक्री है जो मजबूर यूकों को मजबूरी का फायदा उठाकर लुटेरी दुलहनों से ऐसी साधियां करवाने के नाम पर मूटी रकम भी लोग एटती है और साधिय के कोजिनों बाद मौका पाकर या कथे दुलहने घर में रखे लाकों के माल को पार कर ले जाती है ऐसा इकार नामा बयाना वरत के थाना कड़ी बाजना छित्र के गाउं वैसोरा में हुआ है बड़ती वक्राजेस सर्मा ने कोट की जर्ये बुले साना में मुकदमा दर्श कराती है बताया कि उसके वह उसके भाई कि साधी गत 17 फरोरी को करावली जिले के गाउं अतिपूरा निवासी भरत सर्मा वा कंचनपूर के गाउं सोहा निवासी मनोज पुत्र बैजनात के उठाना रूप वास के औढ़हला निवासी शियूराम भगत ने उसकी मां से 7 लाख रुपे ले कर प्रिती वचान्दी नाम की उतियों से साधी क पाज जब उनके घर पर कोई नहीं था तो घर में रखे सोने चान्दी के जिवरा वबीस दार रुपे नगत कुले कर चिप चाप रहो चकर्व गए अवे लोग दो लाख रुपे की डिमांड करती वे धंकिया दे रहे हैं पुलिस ने मामला दर्ज करका एरवाही शुरू क मेरा नम राजिस कुमार सर्मा है मैं बैसाराबा निवासी शाथ में मेरे भाई रामिसर की साधी इनी थी 17 फरवरी 2022 को जिसमें हमसे 7 लाख रुपे ले लिए थे बसेडी में निवासी जेयो मनुज बरत और सिवरांदुर उस बगत जी उन लोगों ने 7 लाख रुपे लेक पर हम लोग घर पे नहीं थे उस बाद मौकप आके वो लोग चले ले लेकर चले ले उस बाद उन्हों में दोलाख रुपे की डिमाइंड करी है और कह रहे हैं कि अवर आपको पतनी चाहिए तो दोलाख रुपे जेंगा हमने मुकाद्वांगी दर्ज कराय हुआ है घड़ Facebook, YouTube और Twitter पर follow भी कर सकते हैं